Hello everyone, welcome to food and fun by Poonam. मैं हूं पूनम राठौड़ और आज हम बनाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट टाइप Cold Coffee. हम टू टाइप Cold Coffee बनाएंगे, प्लेन Cold Coffee और आइसक्रीम वाली Cold Coffee. तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारे Ingredients हैं। ये मैंने चार छोटे चम्मच कॉफ़ी पाउडर लिया है। ये नेस्केफे वाला कॉफ़ी पाउडर है। ये चार मीडियम साइज़ वाला चम्मच मैंने चीनी ली है। ये दो चम्मच मैंने आइसक्रीम ली है। मैंने Chocolate फ्लेवर लिया है, आपको जो फ्लेवर पसंद हो वनीला या जो भी वो आप ले सकते हैं। एक बाउल मैंने आइस क्यूब लिए हैं। दो चम्मच के लगभग मैंने थोड़ा गर्म पानी लिया है, गुनगुना गर्म। ये दो कॉफ़ी मग मैंने एकदम चिल्ड वाला दूध लिया है। दूध को पहले बॉयल करके ठंडा करके फ्रिज में ठंडा कर लीजिएगा अच्छे से। ये हम पानी सबसे पहले पानी में कॉफ़ी और चीनी डाल के कॉफ़ी मिक्स बना लेंगे, जिससे कॉफ़ी हमारी अच्छे से मिक्स हो जाएगी और चीनी लास्ट में जार में चिपकेगी नहीं। आप चाहें तो दो छोटे चम्मच Milk powder भी डाल सकते हैं, अगर आपको कॉफ़ी में गाढ़ापन पसंद हो तो ये ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो डाल सकते हैं। ये मैंने दूध डाल के ये कॉफ़ी मिक्स को अच्छे से मिक्स करके कॉफ़ी मिक्स डाल दिया है। चीनी और कॉफ़ी की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। आपको कॉफ़ी स्ट्रॉन्ग पसंद हो तो आप कॉफ़ी और ऐड कर लें, चीनी भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये आइस क्यूब डाल के मैंने ढक्कन लगा दिया है और अब हम लगभग तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से चलाएंगे मिक्सी में, क्योंकि कॉफ़ी को जितना अच्छे से फेंटेंगे ना उतना ही अच्छा झाग देगी ये। ये मैंने कॉफ़ ये मैंने Chocolate syrup डाल के और आइस क्यूब डाल के ये कॉफ़ी सर्व कर लिए। प्लेन वाली Cold Coffee बन गई है। अब आइसक्रीम डाल के लगभग दो मिनट तक और चला लेंगे हम। दो मिनट तक कॉफ़ी को चला लेंगे आइसक्रीम वाली को। ये गिलास में थोड़ा Chocolate syrup डाल लेंगे, जिससे कि ये थोड़ा दिखने में भी अच्छी लगे और टेस्ट भी यम आ जाए। Chocolate syrup और आइस क्यूब डाल के फिर कॉफ़ी को डालिएगा। ये जार में जो झाग चिपके हुए रह जाते हैं ये भी चम्मच से डाल लिए मैंने। ये देखिए यम यम झाग वाली आइसक्रीम Cold Coffee और ये हमारी प्लेन वाली Cold Coffee. अब हम एक चम्मच आइसक्रीम डाल देंगे ऊपर से और थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर डाल के Garnish कर देंगे इसको। आप चाहें तो Chocolate को क्रश करके या फिर कॉफ़ी सिरप डाल के भी Garnish कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो। और ये प्लेन वाली Cold Coffee हमारी, इस पे भी हम कॉफ़ी पाउडर डाल देंगे, जिससे इसका कलर और खुशबू बढ़ जाए। ये देखिए तैयार है हमारी यम यम Cold Coffee, एकदम रेस्टोरेंट टाइप। इस तरह से कॉफ़ी बना के पियेंगे ना तो रेस्टोरेंट वाली कॉफ़ी भूल जाएंगे।
कॉफ़ी हमारे मूड को रिफ़्रेश कर देती है। जब भी आप थकान या सुस्ती फील करें या बच्चे पढ़ाई करते करते थक जाएँ तो एक कॉफ़ी ब्रेक ज़रूर लीजिएगा। इस तरह से Cold Coffee बना के पियेंगे ना तो मूड एकदम रिफ़्रेश हो जाएगा। और आपको ये पसंद आए ना तो आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा।